divyahimachaltv में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं आज दोपहर हिमाचल। आइए शुरुआत करते हैं दोपहर तक की कुछ चुनिंदा खबरों से। हनी ट्रैपिंग, पुलिस ने ऐसा जाल बिछाया कि शातिर गिरफ्तार होने अमृतसर से मंडी आ पहुंचा। कुल्लू में बैंक बंद, हड़ताल पर कर्मचारी अधिकारी। सरकारी बैंकों के निजीकरण के खिलाफ भड़का कर्मचारियों का गुस्सा, ऊना में प्रदर्शन। नगरोटा सूर्य में बस से टकराकर नाली में गिरी महिला, गंभीर अवस्था में टांडा रेफर। अब समाचार विस्तार से। सदर थाना और मंडी जिला पुलिस के I T cell ने एक शातिर को पकड़ने के लिए ऐसा जाल बिछाया कि वह खुद गिरफ्तार होने के लिए अमृतसर से मंडी आ पहुंचा। जो शख्स गिरफ्तार हुआ है उसका नाम राजवीर सिंह है। इक्कीस वर्षीय युवक तरन तारण का रहने वाला है। युवक सोशल मीडिया पर फेक I D बनाकर महिलाओं और लड़कियों को अश्लील मैसेज भेजता था। मंडी की एक महिला को जब इसने अश्लील मैसेज भेजे तो महिला ने सदर थाना में आकर शिकायत दर्ज करवाई। इंस्पेक्टर पुरुषोत्तम धीमान ने कार्रवाई करते हुए महिला के माध्यम से युवक को मंडी आने का प्रलोभन दिया। युवक भी महिला से मिलने के लिए आतुर हो उठा और अमृतसर से मंडी आ पहुंचा। जैसे ही युवक मंडी पहुंचा, पुलिस ने उसे सलाखों के पीछे पहुंचा दिया। सहायक पुलिस अधीक्षक मंडी विवेक चहल ने मामले की पुष्टि की है।
नवंबर को हमें यहाँ पुलिस स्टेशन सदर में कंप्लेंट मिली थी एक महिला के द्वारा कि कोई व्यक्ति है, अननोन पर्सन है, जो कि फेक आइडेंटिटीज़ क्रिएट करके सोशल मीडिया पे लगातार उन्हें पोर्न कंटेंट और सेक्सुअली एक्सप्लिसिट मटेरियल भेज रहा है और लगातार उनको हरास कर रहा है। उनकी उस कंप्लेंट के आधार पर थाना सदर में दो सौ उनतालीस बटे इक्कीस एफ I R दर्ज की गई आई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट में, और जो इन्वेस्टिगेशन है वो इंस्पेक्टर पुरुषोत्तम धीमान के द्वारा की गई है। इन्वेस्ट इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता लगा कि जो व्यक्ति है, साइबर सेल की इन्वेस्टिगेशन में सामने आया कि व्यक्ति का नाम राजवीर सिंह सनोप कुलविंदर सिंह है, इक्कीस साल का है, तरन तारण डिस्ट्रिक्ट पंजाब का रहने वाला है। तो ये जो व्यक्ति था ये सोशल मीडिया पे फेक आईडीज़ क्रिएट करता था और अलग अलग महिलाओं को हरास करने के लिए जो है सेक्सुअली एक्सप्लिसिट मटेरियल भेजता था। इस व्यक्ति को कल जो थाना सदर की टीम ने गिरफ्तार किया है, आज इसको मंडी कोर्ट में पेश किया जाएगा। एक्चुअली इसके पीछे काफ़ी टाइम से इसके पीछे थे, इसका फ़ोन नंबर हमारे पास था, लोकेशन के आधार पर इसका पता लगा कि ये मंडी के आसपास ही घूम रहा है, तो कल सुंदरनगर के पास जो है इसको अरेस्ट किया गया।
सरकारी बैंकों के नौ लाख अधिकारी कर्मचारी निजीकरण के फैसले के खिलाफ हैं। वहीं कर्मचारियों ने निजीकरण के खिलाफ पूरे देश में देशव्यापी हड़ताल शुरू की है। ये हड़ताल अगले दिन भी जारी रहेगी। इसी कड़ी में United Forum of Bank Union के आह्वान पर कुल्लू में भी अधिकारी कर्मचारियों ने हड़ताल शुरू की। गुरुवार को कर्मचारी हड़ताल पर रहे और S B I Punjab national bank बंद रहे। केंद्र सरकार सरकारी बैंकों का निजीकरण करने की योजना बना रही है। वहीं दूसरी ओर सरकारी बैंकों के नौ लाख कर्मचारी सरकार के इस फैसले के खिलाफ खड़े हो गए हैं। कर्मचारी निजीकरण के खिलाफ पूरे देश में दो दिन देशव्यापी हड़ताल कर रहे हैं। All India Punjab National Bank Association Mandi circle सचिव एवं पंजाब नेशनल बैंक के senior manager S S Kapoor ने बताया कि निजीकरण होने से सबसे अधिक दिक्कत कर्मचारियों की ही होगी। ऐसे में ही बैंक कर्मचारी और तमाम अधिकारी सरकार के खिलाफ लामबंद हो गए हैं और सत्रह दिसंबर को देशव्यापी हड़ताल कर रहे हैं।
जो निजीकरण की नीति चल रही है वो हमारे देश के और हमारे बैंक के भी विरुद्ध है। जैसा कि आपको मालूम है कि यू एफ पी के कल पंद्रह तारीख को मीटिंग हुई थी, वो फेल हो गई। सरकार जो अपनी बात पे अड़ी हुई है कि बैंकों को प्राइवेटाइजेशन किया जाएगा, जिसमें खासतौर में शुरू में दो बैंकों के बारे में प्राइवेटाइजेशन के बारे में बोला गया है, तो इसी के अगेंस्ट जो है हमारे सभी बैंक अधिकारी और कर्मचारी आज इकट्ठे हुए हैं। इसका हम विरोध कर रहे हैं क्योंकि बैंकों का निजीकरण जो है आम जनता के विरुद्ध भी है, क्योंकि जो बैंकों का नेशनलाइज किया गया था वो देश की आर्थिक स्थिति और लोगों के अनुसार किया गया था, लेकिन जो मौजूदा सरकार है वो बैंकों को जो निजीकरण करने जा रही है ये बिल्कुल घातक है। और हम हमारी जो जितने भी हम लोग इकट्ठे हुए हैं, हमारी इसी के अगेंस्ट जो है हमारी कॉल है कि हम दो दिन अब स्ट्राइक करेंगे ताकि सरकार को जगाया जाए कि बैंकों का जो निजीकरण का बिल है वो लोकसभा में पेश ना किया जाए।
सरकारी बैंकों के निजीकरण के खिलाफ बैंक कर्मचारियों का गुस्सा भड़क उठा है। गुरुवार को ऊना जिला मुख्यालय में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के समक्ष सरकारी बैंकों के कर्मचारियों ने एकजुट होकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। बैंक कर्मचारियों का आरोप है कि एक तरफ जहां सरकार सरकारी बैंकों का निजीकरण करने पर तुली हुई है, वहीं दूसरी तरफ कॉरपोरेट जगत के एन पी ए का भार बैंकों पर डालने का प्रयास किया जा रहा है। बैंक कर्मचारी यूनियन के सचिव उमेश शर्मा ने कहा कि डिफॉल्टर हो चुके लोगों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज करते हुए उनसे तमाम लोन की वसूली की जानी चाहिए। वहीं कॉरपोरेट जगत के बैड लोन भी वसूल किए जाने चाहिए।
आज यू एफ बी यू के आह्वान पर देशव्यापी हड़ताल है जो कि दो दिन चलेगी, सोलह और सतारह को। आज पहले दिन हमारी अपनी मांगों को लेकर आ, सारे देश में स्ट्राइक है। इसी तहत जिला ऊना की सभी शाखाएं, सभी बैंकों की, सभी सार्वजनिक बैंकों की सभी शाखाएं बंद हैं और ये हड़ताल दो दिन जारी रहेगी। इसका मुख्य कारण बैंकों का निजीकरण है। बैंक सर, भारत सरकार जो कि बैंकिंग अमेंडमेंट बिल दो हज़ार इक्कीस लाने के अपना पार्लियामेंट में लाने के लिए रख रही है, पार्लियामेंट में रखने की कोशिश कर रही है, उसके खिलाफ ये स्ट्राइक है। इस जिसके तहत सरकार बैंक सार्वजनिक बैंकों का निजीकरण करना चाहती है, जो कि हमारी यूनियंस, बैंकों की यूनियंस कभी होने नहीं देगी, क्योंकि जो ये भारत सरकार का मुख्य उद्देश्य है अब सार्वजनिक बैंकों के जो मनी है, जो लोगों की धन है, उनको पूंजीपतियों के हवाले कर, करना चाहती है प्राइवेटाइजेशन के सहारे, जो हम कभी होने नहीं देंगे। आगे भी इन्होंने बड़ी भरपूर कोशिश की है, जिसमें हम विरोध करते आए हैं और आगे भी हम इनका विरोध करेंगे। ये दो दिन की स्ट्राइक देश व्यापी है, जिसमें सभी बैंकों के सभी अधिकारी व कर्मचारी एक साथ इस, इसके खिलाफ विरोध में लड़ रहे हैं। प्राइवेट मुख्य मुद्दा निजीकरण है, जो बैंकों का निजीकरण है, हम उसके खिलाफ हम, हम लामबंद हुए हैं और ये जब तक ये इस बिल को लाने की कोशिश करते रहेंगे, हम अपने विरोध करते रहेंगे और ये हो सकता है कि आगे हम इस अनिश्चितकालीन स्ट्राइक पर भी जाएं। धन्यवाद।
नगरोटा सूरिया में ट्रैफिक जाम के कारण एक महिला निजी बस से टकराकर नाली में गिर गई, जिसके चलते वह गंभीर रूप से घायल हो गई। महिला को तुरंत नगरोटा सूरिया अस्पताल में पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे टांडा रेफर कर दिया। उधर दोनों के बीच समझौता हो गया है और पुलिस में मामला दर्ज नहीं करवाया है।